नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. सो व्लादिमीर पुतिन ने वॉर डिक्लेयर कर दी, युद्ध स्टार्ट हो चुका है। अब ये बात सिर्फ दोनबास तक सीमित नहीं रही। पुतिन अटैक कर रहे हैं यूक्रेन की कैपिटल पर। इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, यूक्रेन पर बैलिस्टिक मिसाइल बरसाए जा रहे हैं, हर तरफ से यूक्रेन पे अटैक हो रहा है। और यहां पर आप देखेंगे Russian president Vladimir Putin declares war. एक इन्होंने स्पेशल ऑपरेशन अनाउंस किया है। इनके हिसाब से पुतिन ये कह रहे हैं कि मैं बहुत ही जल्द डीमिलिटराइज कर दूंगा यूक्रेन को। देखिए, मेरा ये मानना है, पॉसिबिलिटी है कि इस पूरे प्रोसेस में रशिया को भी बहुत ज़्यादा लॉसेस फेस करने हो और उसके बाद ये युद्ध फैल सकता है। बताऊंगा आपको कि यहाँ पर क्या पॉसिबिलिटी है, मगर सबसे पहले तो अभी समझ लो समीकरण क्या है। आज सुबह के व्लादिमीर पुतिन के भाषण से पहले स्थिति ये थी कि रशिया ने यहाँ पर दो देश आज़ाद करवा दिए थे, दो देशों को यूक्रेन से अलग डिक्लेयर कर दिया था। अब रशियन फोर्सेस यहाँ से आगे बढ़ रही हैं, मगर जो इनका एडवांस है बहुत ज़रा स्लो होने वाला है, क्योंकि यूक्रेन के पास भी एक ठीक ठाक आर्मी है। ये लोग भी वेट कर रहे हैं रशियंस का, तो इसलिए रशियंस पहले बरसाएंगे बहुत सारे बैलिस्टिक मिसाइल, पूरे यूक्रेन को ये हैविली बॉम्ब करेंगे, एंश्योर करेंगे कि जो भी मिलिट्री इक्विपमेंट यूएसए ने, यूरोप ने प्रोवाइड किया यूक्रेन को, ये मिलिट्री इक्विपमेंट ये लोग यूज करना बंद कर दे। और उसके बाद आप देखेंगे एक प्रॉपर मिलिट्री इन्वेजन होगी by the Russian military. Now यहां पर आप पूछेंगे तो क्या व्लादिमीर पुतिन पूरे यूक्रेन को कब्जा कर पार्ट बना लेंगे रशिया का? तो इसका आंसर है नहीं। पुतिन का यहाँ पर प्लान ये है कि पहले तो डीमिलिटराइज करेंगे, अभी के लिए जो गवर्नमेंट है यूक्रेन में इसको बिल्कुल डिस्ट्रॉय कर देंगे, जो इनकी मिलिट्री जो भी यूएस की सपोर्ट से बनी है इसको डिस्ट्रॉय कर देंगे। उसके बाद पुतिन ने कैटेगोरिकली ये कहा है कि ये लोग यूक्रेन को ऑक्यूपाई नहीं करेंगे। मेरा पर्सनली ये मानना है कि मोस्ट प्रॉब्ली या तो यूक्रेन को फर्दर डिवाइड कर देंगे इनटू मैनी कंट्रीज, बहुत सारा बंटवारा हो जाएगा। प्राइमरली हो सकता है कि दो हिस्सों में यूक्रेन को बांट दिया जाए, एक तो होगा यहाँ पर ईस्टर्न यूक्रेन, दूसरा होगा वेस्टर्न यूक्रेन। ये काफी बड़ी पॉसिबिलिटी है। नहीं तो अगर पुतिन चाहे, अगर इनका एडवांस बहुत स्ट्रांग रहता है, ये बहुत अग्रेसिव रहते हैं, तो ये ऑल the way पूरा वेस्टर्न यूक्रेन भी लिबरेट करवा सकते हैं। मगर प्रॉब्लम यहाँ पर यह होगी कि यूक्रेन का जो ये वाला हिस्सा है ईस्टर्न पार्ट, यहाँ पर कुछ हद तक प्रो रशियन लोग मिल जाएंगे रशिया को। जितना ये आगे एडवांस करेंगे वेस्टर्न यूक्रेन में जाएंगे, यहाँ पर बहुत ज़्यादा एंटी रशियन पॉपुलेशन है, तो रशियन फोर्सेस को बहुत ही दिक्कत होगी इस एरिया को कब्जा कर रखने में। उसके अलावा रशिया को एक थ्रेट ये भी होगा कि रशियन फोर्सेस एक्सपोज हो जाएंगी अटैक से फ्रॉम पोलैंड, स्लोवाकिया, हंगरी। ये एक ऐसा रिस्क है जो पुतिन नहीं लेना चाहेंगे। तो मेरा ये मानना है कि रशिया एडवांस करेगा, बिल्कुल हो सकता है कि कीव भी कब्जा ले, मगर जो वेस्टर्न यूक्रेन है इसको ये छोड़ देंगे। और जहां तक मैं ऑब्जर्व कर पा रहा हूं, पुतिन बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंट है रशियन विक्ट्री को लेकर। इनको कोई डाउट नहीं है कि कुछ यहाँ पे गड़बड़ हो जाएगी, रशियन सोल्जर्स अटक जाएंगे कहीं पे, लॉसेज इनके बढ़ जाएंगे। पुतिन ने यहाँ तक कह दिया यूक्रेनियन आर्मी को कि सरेंडर कर दो, खून खराबा कम होगा, सरेंडर कर दो, लड़ना हमसे मत, हम लोग आएंगे, अभी के लिए डीमिलिटराइज कर देंगे तुम्हारी कंट्री को कंप्लीटली, उसके बाद हम डिसाइड करेंगे कि आगे क्या करना है, हमसे लड़ोगे तो खून खराबा होगा।
ये पुतिन की एक बहुत ही ज़्यादा मैं कहूँगा कोल्ड ब्लडेड वार्निंग है to the people and the military of Ukraine. अब इस बीच यहाँ पर आप पूछेंगे यूएस ने क्या कहा है। देखिए यूएसए के प्रेसिडेंट और आप सब में, मुझ में आज के समय इतना फ़र्क है नहीं, हम सब लोग होप एंड प्रे ही कर रहे हैं। और बाइडन ने भी यही बोल दिया कि prayers of the world are with the people of Ukraine tonight as they suffer an unprovoked and unjustified attack by the Russian military forces. तो अमेरिकन प्रेसिडेंट यहाँ पर पीछे हट गए हैं बिल्कुल ही, कह रहे हैं कि प्रार्थना करेंगे यूक्रेन के लोगों के लिए, मतलब बेसिकली भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। ह्यूमन सफरिंग डेफिनेटली यहाँ पर होने वाली है, कई लोग मारे जाएंगे, क्योंकि मैं आपको बता दूं यूक्रेन एक हैविली पॉपुलेटेड कंट्री है अपने साइज के हिसाब से, चार करोड़ से भी ऊपर की यहाँ पर आबादी है। और ऑब्वियसली जब जो बाइडन इस टाइप की कमेंट करेंगे तो अमेरिकन अप्रिशिएट नहीं करने वाले। जो बाइडन की जो अप्रूवल रेटिंग है आज के समय ये चालीस परसेंट के आसपास तक पहुंच चुकी है। अब आज के समय बाइडन को जो बहुत ज़्यादा आप कह लीजिए कट्टर डेमोक्रेट सपोर्टर हैं वही पकड़ के रखे हैं, नहीं तो और जगह आप अगर देखो तो जो बाइडन की अप्रूवल रेटिंग हिस्टोरिक लो पे है। प्राइमरली यूक्रेन के इशू को लेकर सिर्फ थर्टी सिक्स परसेंट अमेरिकन हैं जो कह रहे हैं कि बाइडन ने ठीक किया, और ये तो तब का पोल था जब पुतिन ने वॉर डिक्लेयर नहीं करी थी। अब जब सीन सामने आएंगे, फोटोज अभी सामने आएगी ना कि घर टूटे हुए हैं, उन पे मिसाइल्स गिर रहे हैं, बच्चे रो रहे हैं, माँ बाप रो रहे हैं, लोग इधर उधर भाग रहे हैं, जब ये वीडियो सामने आएगी, इमेजेस सामने आएंगी, तब आप देखेंगे जो ये छत्तीस परसेंट है कोई बड़ी बात नहीं है, तीस इवन पच्चीस परसेंट के आसपास भी जा सकता है। क्योंकि यूक्रेन के प्रेसिडेंट को बाइडन ने यह कहा कि भाग जाओ, रशिया आ रहा है, उन्होंने कहा कि नहीं भागूंगा, मैं कीव में ही रहूंगा। और आ, मेरी इस वक्त आंखें मॉइस्ट है। आ, यूक्रेन के प्रेसिडेंट जेलेंस्की ने एक बहुत ज़्यादा मैं कहूँगा स्पाइन चिलिंग कमेंट करी। जेलेंस्की ने कैमरा को देखकर ये कहा कि मैं चाहता हूँ कि हमारे जो फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं हमारी शक्लें याद करें, ये वही शक्लें हैं जिन्हें हमारी अलाइड कंट्रीज़ ने अबैंडन कर दिया था जब हमको उनकी नीड थी, जब हम पे अटैक हो रहा था, तब इन सब कंट्रीज़ ने सैंक्शंस के अलावा कुछ भी नहीं किया। तो sad state of the affairs है आज के समय। पुतिन को डेफिनेटली हिस्ट्री में याद किया जाएगा एज ए मिलिट्री अग्रेसर, और ऑब्वियसली सिंस इतना वायलेंस यहाँ पर हो रहा है, इतना ज़रा यहाँ पर एक डर है ग्लोबल वॉर का, तो ग्लोबल स्टॉक मार्केट्स क्रैश होनी स्टार्ट हो गई है, चाहे इंडियन मार्केट हो, चाइनीज मार्केट हो, हांगकांग, ताइवान, कोई से बचने नहीं वाला। अभी ग्लोबल स्टॉक मार्केट क्रैश मेरे हिसाब से और बढ़ने ही वाला है, क्योंकि होगा देखिए यहाँ पर क्या कि यूक्रेन थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस दिखाएगा। मैं नहीं मानता कि जिस तरीके से अफगानिस्तान में तालिबान चढ़ गया था ये लोग रशिया को एक्सेप्ट कर लेंगे, कुछ रेजिस्टेंस रशिया को मिलेगी। ऑलरेडी वीडियोस आ रही है ऑनलाइन कि रशिया का बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च होता है और यूक्रेन अपने एयर डिफेंस सिस्टम से कुछ मिसाइल इनके शूट डाउन भी कर रहे हैं। तो यूक्रेन की आप अगर देखो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में रैंकिंग है 22, ऑब्वियसली रशिया की रैंक 2 है, डिफरेंस बहुत ज़्यादा बड़ा है। अंत में जीत रशिया की होने वाली है। रशिया की आबादी 14 करोड़ से ऊपर है, यूक्रेन की आबादी 4 करोड़ 30 लाख के आसपास है। रशिया का डिफेंस बजट आप अगर देखो तो ऑलमोस्ट 45 से लेकर 50 बिलियन डॉलर के आसपास झूलता रहता है।
यूक्रेन का डिफेंस बजट आज तक चार पाँच बिलियन डॉलर तक भी नहीं पहुंचा। डिफरेंस ह्यूज है, मगर सिंस इनकी पॉपुलेशन बहुत बड़ी है और रिसेंटली हमने ये देखा है कि यूक्रेन की मिलिट्री ने, इनकी सरकार ने अपने आम नागरिकों को भी वेपन चलाना सिखा दिया है, सबको रेडी कर दिया है कि जब ये हमारे शहरों में आएंगे, जब रशियन मिलिट्री हमारे शहरों में आएगी, तब एक बार को गुरिल्ला वॉरफेयर करेंगे, but we will fight for our country. तो बिल्कुल रेजिस्टेंस रशिया को मिलने वाला है। ना इसके बाद क्या होगा देखिए, बहुत ज़्यादा अगली सीन्स दिखेंगे। यूक्रेनियंस तो बहुत ही बड़ी संख्या में मरेंगे, मगर जब रशिया में मरे हुए रशियन सोल्जर्स की लाशें पहुंचेंगी, जब रशियंस देखेंगे कि उनका भी खून यहाँ पर बह रहा है, तो गुस्सा इनका फिर जाएगा यूएस की तरफ, यूरोप की बाकी कंट्रीज की तरफ, और फिर हो सकता है कि रशिया एक बार को एक आप कह लीजिए प्राइड में, ईगो में बाकी कंट्रीज पर भी अग्रेशन दिखाए, कुछ नेवी से अटैक करे, that can very much happen. और ऑफकोर्स एक पॉसिबिलिटी यहाँ पर यह भी है कि मान लीजिए हाइपोथेटिकली स्पीकिंग रशियन आर्मी एक बहुत ही बड़ा ब्लंडर कर देती है, ये जल्दी अंदर चले जाते हैं यूक्रेन में, उसके बाद रशिया के बहुत से सोल्जर्स मारे जाते हैं, पूरा ऑपरेशन फेल हो जाता है, ये लोग ईस्टर्न यूक्रेन को भी कब्जा नहीं पाते। उस केस में एक बार को रशिया अपने डिफेंस में हो सकता है कि एक बहुत ही बड़ा स्टेप भी उठा ले, एक प्रॉपर न्यूक्लियर अटैक की धमकी ऑलरेडी रशिया दे चुका है, हो सकता है कि एक स्मॉल स्केल अटैक भी करके दिखाए रशिया अपने डिफेंस के लिए। नाउ एज इंडियंस हमारी नंबर वन कंसर्न क्या होनी चाहिए? मेरा ये मानना है कि जियोपॉलिटिक्स एंड रशिया के रिलेशंस ये सब सेकेंडरी है, इंडिया की नंबर वन प्रायोरिटी होनी चाहिए इंडियन स्टूडेंट्स जो आज के समय यूक्रेन में पढ़ रहे हैं, बीस हज़ार के आसपास इंडियन स्टूडेंट्स हैं, इनको एयरलिफ्ट करके जल्दी से जल्दी हमको यूक्रेन से निकालना होगा। प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, एयर इंडिया की फ्लाइट्स अभी गई हैं यूक्रेन में। पर्सनली मैं मानता हूँ जल्दी कर लेते हैं, मैंने इस पर वीडियो भी बनाई थी, मुझे याद है एक दो कमेंट कर रहे थे लोग वहाँ पे, सर अटैक तो होना है नहीं, कुछ नहीं होना सर, क्या करेंगे, तो यूएस तो कहता रहता है। Well now we are here, ठीक है। अब ये जो सिचुएशन है काफ़ी डेंजरस है, इंडियंस की कैजुअलिटीज़ हम उम्मीद करते हैं, I really pray कि यहाँ पर ना हो। ओवरऑल हमारा ऑपरेशन थोड़ा let start हुआ है यहाँ पर, बट होपफुली रशिया सिविलियंस पर, सिविलियन प्लेन्स पर इतना अटैक नहीं करेगा। ना यूक्रेन वॉर को लेकर और अपडेट्स होती हैं, उस पर मैं और वीडियोस अपलोड करता रहूंगा। याद रखिए ये ग्लोबल पीस पर अब तक का सबसे बड़ा खतरा है इन द लास्ट 20-30 इयर्स। मैं नहीं मानता कि इससे बड़ा खतरा आया होगा। This war might affect every single country in the world. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC, bank, any examination, simply जाओ unacademy डॉट कॉम पे, चूज करो the exam of your choice. For example आप प्रिपेयर कर रहे हैं let's say for bank examinations, click over here on bank exams और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे the course of your choice. अगर आपके पास अभी दो साल का टाइम है, आप आराम से प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो सिंपली यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो ट्वेंटी फोर मंथ पे। मगर जो यहाँ पे प्राइसेस लिखे हैं three ninety rupees per month, pay करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करो P D ten and the prices will start falling. और मेरे द्वारा बनाई गई फ्री टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, सीधा जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक, इस लिंक पे क्लिक करके आप एनरोल कर सकते हो free of cost test series पर made by me. यहाँ पे आपको मंडे से फ्राइडे टेस्ट मिलेंगे to prepare for current affairs, absolutely free of cost. तो ये है यहाँ पर वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.